Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो आज फिर एक ब्लॉग रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, वो भी है आलू की सैंडविच, और साथ ही साथ हम शेयर करेंगे धनिया पुदीना की चटनी भी, और बहुत ही टेस्टी और चटपटी सी बनने वाली है, और देख के आपके भी मुँह में पानी आ जाने वाला है। इतनी अच्छी हम चटनी बनाएंगे और साथ ही साथ हम सैंडविच भी बनाएंगे, और उसके साथ किस तरह से आपको खानी है वो चटनी, उसमें तो आपको और भी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। देख के इतनी टेस्टी बनेगी गाइस, तो आप भी मेरे बताए तरीके से बनाएगा, आपकी भी सैंडविच बहुत ही टेस्टी बनने वाली है, और जो बनाओगे वहीं आपकी चट हो जाने वाली, इतनी टेस्टी आपकी सैंडविच बनेगी। तो इधर मैंने आलू करीबन चार से पाँच के लगभग लिए थे और उनको बॉईल कर लिया था, और फिर बाद में ठंडा होने के बाद में इनको मैंने मैश कर लिया है। तो ठंडा होने के बाद में आपको ये लेना है, गरम गरम को नहीं लेना है, नहीं इतनी टेस्टी आपकी सैंडविच नहीं बनेगी। अब मैंने कैप्सिकम और अनियन बारीक चॉप किए हुए इसमें डाल दिए हैं, आप चाहो तो और भी वेजिटेबल्स इसमें ऐड कर सकते हो। अब मैंने सादा नमक डाला आधा चम्मच के लगभग, रॉक सॉल्ट भी आधा चम्मच के लगभग डाला है, और लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर एक चौथाई एक चौथाई चम्मच डाला है इसमें। और फिर बाद में इसमें हम डाल देंगे गरम मसाला। आप इसकी जगह जैसे मैजिक मसाला भी डाल सकते हो, मैगी वाला, और जैसे और पाव भाजी मसाला भी आता है वो भी डाल दीजिए, जो आपके पास मसाला वो डाल सकते हो। अब इसमें मैं नींबू डाल रही हूँ करीबन आधा, और इस तरह से हाथ करके इसलिए डाला ताकि हाथ में ही रह जाए बीज, इसमें बीज निकलते हैं तो हाथ में ही रह जाए बीज। तो इधर हमारी स्टेपिंग बिल्कुल बन के रेडी हो गई है, सैंडविच वाली स्टेपिंग हमने बना ली है, और ऐसी कोई चीज़ नहीं डाली कि आपको ना मिले, उसमें ही आपकी सैंडविच बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब हम बनाएंगे धनिया पुदीने की चटनी। तो उसके लिए मैंने पुदीना लिया है, धनिया लिया है। तो धनिया थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में लेना है और पुदीना थोड़ा कम क्वांटिटी में लेना है। अब इसमें हर मैंने डाल दी हरी मिर्च दो के लगभग, और चार काजू डाले हैं, और फिर लहसुन डाल दिया। आप चाहो तो अदरक का टुकड़ा भी इसमें डाल सकते हो यदि आपके पास हो तो। और फिर बाद में मैंने इसमें डाला है जीरा और नमक, और फिर बाद में इसमें डाल दिया थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया, और आधा मैंने नींबू डाल दिया है इस तरह से। और अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालना है, एक दो चम्मच के अलावा पानी डाल के और इसको पीस लेंगे, फाइन सा पीस लेना है। और ये हमारी धनिया पुदीना वाली चटनी बनके रेडी हो गई है, बहुत ही टेस्टी बनी है गाइस। एक बार इस तरह से बनाइएगा, आपके मुंह में भी ज़रूर पानी आ जाने वाला है गाइस। सर आप देख के सोच रहे होंगे कितनी अच्छी बनी होगी, तो आप भी एक बार ट्राई कीजिएगा, आपकी चटनी बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। तो हमने चटनी भी रेडी कर ली है, आलू की स्टफिंग भी रेडी कर ली है। अब हम ब्रेड लेंगे, तो हम क्या करेंगे, एक ब्रेड के हम इस तरह से ये हरी चटनी लगा लेंगे, धनिया पुदीना वाली चटनी लगाएंगे, एक ब्रेड के हम सॉस लगा लेंगे। तो यदि सॉस सॉस तो सभी के घर में ज़्यादातर होता है। और फिर हम थोड़ा सा पनीर डाल देंगे स्टफिंग में। पनीर से क्या है कि हेल्दी भी होता है पनीर, और यदि आपके पास हो तो डालिएगा, नहीं कोई ज़रूरी नहीं है कि आप पनीर डालो ही। आलू की स्टफिंग भी सफिशियंट है कि कोई ज़रूरी नहीं कि आप पनीर डालो ही। पनीर क्या है कि यदि आपके घर में हो तो डाल सकते हो। तो अब हम इसको इस तरह से दोनों को एक साथ कर देंगे और एक तवा लेंगे, जैसे रोटी पे चपाती बनाते हैं वही तवा मैं ले रही हूँ, और उसमें हम डाल देंगे ये थोड़ा सा घी लगा देंगे। आप चाहो तो रिफाइंड ऑयल में जो जिसमें खाना पसंद करते हो उसमें बनाइए, मैं घी में बना रही हूँ, उसमें ज़्यादा टेस्टी बनती है और हेल्दी भी बनती है, इसलिए मैं घी में ही बना रही हूँ।
अब थोड़ी देर इसको सिकने देना है और तुरंत आपको पलट देना है। तो इस तरह से घी लगा के दोनों तरफ अच्छे से दबा दबा के आपको पलट देना है और बहुत ही टेस्टी सी क्रिस्पी सी बहुत ही टेस्टी आपकी sandwich बन जाएगी गाइस। तो इस तरह से आपको दबा दबा के और भी चाहो तो और थोड़ा घी इस पर लगा सकते हो और बहुत ही क्रिस्पी सी sandwich बन के रेडी होगी। बहुत ही टेस्टी बनती है गाइस, बहुत ही अच्छी लगती है। अब हम इसको कट करके दिखाएंगे, ट्रायंगल में कट करेंगे। तो ये देखिए गाइस, ये हमारी बिल्कुल sandwich बन के रेडी हो गई, आलू वाली sandwich. और इसमें मैंने धनिया पुदीने की चटनी भी लगाई है, सॉस भी लगाया है, तो इससे और भी अच्छा टेस्ट आने वाला है। तो ये हमारी बन के रेडी हो गई है। तो इसी तरीके से हम और sandwich भी बना लेंगे, पूरे sandwich इसी तरीके से बना लेना है। और इसको मैंने प्लेट में डाल दिया है, दो डाल दी है और दूसरी भी मैं तैयार कर ले रही हूँ। इसी तरीके से पूरे इसमें स्टफिंग डाल के और उसी तवे पे मैं इसी को घी से सेक लूँगी दोनों तरफ से। तो गाइस आपको हमारे ये sandwich बनाने का तरीका थोड़ा भी पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और मैं और भी अच्छी अच्छी रेसिपी आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। और आपको व्लॉग टाइप की रेसिपी कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और भी अच्छी अच्छी रेसिपी शेयर करूँगी यदि आप मेरे को कमेंट करके बताओगे और लाइक करोगे मेरे वीडियो को तो उससे हम मोटिवेट होंगे और मोटिवेट होके और भी अच्छी अच्छी रेसिपी आपके साथ मैं शेयर करूँगी गाइस। तो ये देखिए गाइस, ये हमारी ये भी बन के रेडी हो गई। तो पूरी इस तरह से हमने पूरी sandwich बना लेनी है, पूरी बन के रेडी हो जाएगी। और फिर धनिया पुदीने की चटनी और सॉस के साथ हम सर्व कर देंगे। तो गाइस देख के आपके भी मुंह में ज़रूर पानी आ रहा होगा, ये तो गारंटेड है, इतनी अच्छी बनी है और दिखने में भी इतनी अच्छी लग रही है। तो ये हमारी मैंने करीबन दो sandwich की बना के रेडी कर ली है, तो ये चार बन के रेडी हो गई है। और अब आपको हम बताते हैं कि इसका टेस्ट कैसा है। तो इसका टेस्ट गाइस बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी लगा है गाइस। और आपको हमारी ये रेसिपी थोड़ी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा। आप लाइक करोगे तो मैं समझूंगी आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है, और अनलाइक करोगे तो मैं समझूंगी आपको मेरी रेसिपी पसंद नहीं आई। तो दोनों में से एक ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक करिए या अनलाइक करिए करके ज़रूर जाइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी में। Bye and take care.